Hi everyone, welcome back to my channel Friend, this video मैं आपको Facebook में इस error का solution बताऊंगा Friend, अगर आपके Facebook में ये problem आ रहा गए, session expire तो इस वीडियो को last तक देखना, इस वीडियो में आपको Facebook का account में session expire, please login again, error का पूरा solution बताऊंगा Friend, इस के लिए वीडियो को last तक देखना, चलिए वीडियो को start करते हैं Friend, इस error को fix करने के लिए सबसे पेक ले, आपने अपने mobile में Facebook एप पर long press करना गए, then यहाँ पर i button आ जाएगी, इस app info पर press करें App info पर press करने के ़ाद, Friend, अब आप ने नीचे आएँ आ गये और यहाँ पर गए, Storage. Storage पर press करें। merde, और यहाँ पर नीचे caption गए, clear data करां। Facebook का data घ्लियर करें, delete पर press करें Facebook data clear करने के बाद आप बेक करें और यहाँ पर फ्रेंड यहाँ फर गए एप details in play store दिन Facebook का data clear करने के बाद एप details in play store पर प्रेस करें अब यहाँ पर play store open हो जाएगी फ्रेंड अब आप आपने यहाँ से Facebook app को update करना आगे मैंने पेखले से Facebook app को update किया गए यहाँ पर आपके साबने अपडेट का अपशन होगी Facebook अपडेट करने के बाद दिन ओके करें फ्रेंड आप पेजबुक अपन करें अब आपने यहाँ पर login पर प्रेस करना आगे और फ्रेंड यहाँ पर गए पर गेटिंग पासवर्ड आपने अकाउंट लोगिन नहीं करना आगे पर गेटिंग पासवर्ड पर प्रेस करें और यहाँ पर फ्रेंड आपने अपने अपना मुबाइल नंबर या इमेल एड्रेस इंटर करना आगे आपके अकाउंट में जो भी मुबाइल नंबर या इमेल था वो यहाँ पर इंटर करें तो मैं इंटर करता हूँ मुबाइल नंबर इंटर करने के बाद पैन अकाउंट पर प्रेस करें फ्रेंट अब आपके मुबाइल नंबर पर OTP आएगी या यहां पर गए get code और link whatsapp तो आपने select करना है get code और link view sms और continue पर press करें पर आपके number पर अब OTP code आएगी वो code यहां पर enter करें यहां से code काफी करें मैंने code काफी किया sms से then continue पर press करें show this number for fasting तो मैं इसको donut allowed करता हूँ अब आपने यहां पर अपना account का password अंटर करना आगी यहां पर आपने new password अंटर करना आगी अपने account का password नू करें यहां से तो मैं new password आपने new password अंटर करने के बाद यहां पर option आप अब अपने आप other devices choose this app someone also use your account आपने यह option जरूर यहां पर टिक करना आगी new password अंटर करें तिक करें और continue पर प्रेस करें तो friend आपके account का password नू हो जाएगी और आपका account जो भी other devices में लोगिन था हूँ यहां से वहां से लागाउट हो जाएगी save और प्रेस करें friend आप इस तरीके से यह problem fix कर सकते हो सबसे पेखले आपने facebook app का data clear करना अगे then play store से update करें update करने के बाद अपने अपने facebook open करना अगे और वहां से अपना facebook reset करें reset करने के बाद आपकी mobile में यह problem fix हो जाएगी अपने अपने यह जाएगी